हिमाचल विधानसभा के बजट सत्र में हुए हंगामे के छह दिन से दोनों पक्षों के बीच चला आ रहा गतिरोध शुक्रवार को खत्म हो गया है। विधानसभा अध्यक्ष व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के साथ विपक्ष के सदस्यों की बैठक में गतिरोध समाप्त करने पर सहमति बनी। उसके बाद संसदीय कार्य मंत्री सुरेश भारद्वाज ने सदन में निलंबन को वापस लेने का प्रस्ताव लाया और निलंबित विपक्ष के नेता मुकेश अग्निहोत्री, विनय कुमार, सुंदर सिंह ठाकुर, हर्षवर्धन चौहान और सतपाल रायजादा का निलंबन वापस ले लिया। हिमाचल विधानसभा के बजट सत्र में हुए हंगामे के छह दिन से दोनों पक्षों के बीच चला आ रहा गतिरोध खत्म हो गया है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि 26 फरवरी को जो हुआ उसको भूलकर आगे बढ़ना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस दौरान मीडिया ने सत्ता पक्ष व विपक्ष की बात जनता तक पहुंचाई, लेकिन मजा आमने सामने चर्चा में आता है। विवाद कितना भी बड़ा हो, समाधान संवाद से ही होता है। मुख्यमंत्री ने कहा कि विपक्ष का स्वागत है, सबको मिलकर अपने दायित्वों को निभाना है। उन्होंने कहा कि विपक्ष के पांचों सदस्यों का निलंबन सर्वसम्मति से वापस लिया गया है। जयराम ठाकुर ने कहा कि लोकहित से जुड़े मुद्दों पर सार्थक चर्चा हो, इसके लिए गतिरोध टूटना आवश्यक था।
अच्छी चर्चा हो सदन के अंदर, लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं का सम्मान करते हुए सार्थक चर्चा में सब सत्ता पक्ष और विपक्ष भाग ले, उस दृष्टि से एक पहल आज हुई। दो तीन दिन से लगी हुई थी एक्सरसाइज थोड़ी थोड़ी, लेकिन आज सब लोग आकर के स्पीकर साहब के यहाँ पर आए तो उनने कहा कि आओ ख़त्म करें इस बात को। <clears throat> वैसे भी हमारा व्यक्तिगत रूप से किसी के खिलाफ कुछ नहीं था और ना होता है ना होगा। हमारी ओर से सिर्फ बात एक ही थी जिसका हमने जिक्र किया, लेकिन जब आज उन्होंने अपने तरफ से अध्यक्ष महोदय के समक्ष में उनके चैम्बर में बात कही कि ख़त्म करते हैं, चर्चा किए भी नहीं ख़त्म करते, तो हमने कहा ठीक है। और सदन में प्रस्ताव पारित हुआ और प्रस्ताव पारित होने के बाद अब व्यवस्थित ढंग से जिस तरह से नियमित हमारी कार्यवाही सदन की चलती है, उम्मीद करता हूँ उस तरह से चलेगी। सार्थक चर्चा होगी। कल बजट का प्रस्तुतिकरण है और बजट प्रस्तुतिकरण के दौरान सब लोग आ, हम उपस्थित रहेंगे और उपस्थित होकर के जो है सारी उसके बाद जो चर्चा करनी होगी उस पर बाद में चर्चा भी करेंगे। मैं समझता हूँ कि अभी आ, मैंने अंदर भी हाउस में भी कहा, देखिए कोई भी विवाद होता है संवाद उसका समाधान होता है और आज भी उसी तरह से विवाद का समाधान संवाद हुआ, चर्चा हुई है। तो आने वाले समय में ये दौर होते रहेंगे, बैठेंगे, चर्चा करेंगे, क्या रास्ता निकलता है।
छठे दिन विपक्ष के नेता सहित पाँच सदस्य सदन के अंदर गए और दोपहर बाद कार्यवाही में हिस्सा लिया। सदन में जाने से पहले मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि सदन सत्ता पक्ष व विपक्ष के सहयोग से चलता है। लोकतांत्रिक परंपराओं के लिए ये जरूरी था। इसमें विपक्ष के सदस्यों ने अहम भूमिका अदा की है। अग्निहोत्री ने कहा कि विपक्ष सदन के अंदर प्रदेश हित के मुद्दों को उठाता रहेगा, जहाँ जरूरी होगा विरोध भी किया जाएगा।
गुडविल जेस्चर जो है दोनों तरफ से हुआ है। दोनों तरफ हमने आज जो का, जो कांग्रेस विधायक दल की आज मीटिंग हुई थी, हमने उसमें स्पष्ट कर दिया था मॉर्निंग में कि हम जाएंगे तो सभी जाएंगे, नहीं तो कोई भी नहीं जाएगा। कल बजट पेश होना है, अगर सबको बुलाएंगे अदब से, इज्जत से, सम्मान से तब जाएंगे। अगर ये सोचेंगे कि कोई डिवाइडेड हाउस है, हम डिवाइडेड नहीं है। कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी का सारा विधायक दल एकजुट है, जो बाहर रहे और जो अंदर रहे, सब ने जो है एकजुटता का इस दौरान परिचय दिया। मैं कांग्रेस पार्टी के तमाम विधायकों का भी आभारी हूँ कि उन्होंने जो है विधायक दल के उच्चतम परंपराओं का जो है निर्वहन करते हुए सब सब साथ चले हैं। और सेकेंडली हमने ये कहा था, विधानसभा जो है शर्तों से नहीं चलती। अगर आप कहें कि जैसे लगातार आ रहा था ये माफ़ी मांगो फला मांगो, हमने कल भी कहा था कि ऐसा संभव ना हुआ है कभी ना होगा। तो इसलिए इससे हटके जिस ढंग से निलंबन बहाल होते रहे हैं, आप उसी उसी तौर तरीके से डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के तहत आप बहाल करें। हमारा डेलीगेशन की आज जो बात हुई मुख्यमंत्री से और स्पीकर से, संसदीय कार्य मंत्री से और श्री महेंद्र सिंह जी से, संसदीय कार्य मंत्री ने प्रस्ताव रखा जिसको अडॉप्ट किया गया हाउस द्वारा और हमें पत्र दिया गया कि आप अंदर आ सकते हैं। तो उस उसके बाद ही हम आ रहे हैं, हम विधानसभा में जाएंगे। प्रदेश के जितने भी मुद्दे हैं जिन पे सारे प्रदेश की निगाहें लगी हैं, अब वो उठेंगे।
मैं समझता हूं कि अब हिमाचल प्रदेश विधानसभा में विधिवत पक्ष विपक्ष सभी उपस्थित रह करके प्रदेश की प्रगति, प्रदेश की विकास और आफ्टर कोविड, ड्यूरिंग कोविड जो कुछ भी जो है वो आवश्यक है प्रदेश की जनता के हित में, उन सभी प्रश्नों पर जो है वो वहाँ पर बातचीत करेंगे, वाद विवाद करेंगे। अभी बजट प्रस्तुत होना है कल, उसके बाद उस पर डिस्कशन होनी है, फिर अनुमान अनुदान मांगों पर डिस्कशन होनी है, कई विधेयक भी जो हैं वो आएंगे। तो इन सब पर जो है वो सब पूरे प्रदेश के 68 विधानसभा क्षेत्रों में चुने गए सदस्य जो है वो बातचीत करेंगे। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को विशेष रूप से जो है वो धन्यवाद करूंगा और बधाई दूंगा कि उन्होंने प्रदेश हित में जो है वो एक संदेश जो है वो पूरे हिमाचल प्रदेश की जनता को दिया है कि हम प्रदेश हित में जो है वो विश्वास रखते हैं और सबके साथ, सबके सहयोग से जो है वो इस प्रदेश का विकास करना चाहते हैं। उसके अनुरूप जो है आज के ये कार्रवाई हुई है।
गतिरोध खत्म होने के बाद अब 6 मार्च को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा पेश किए जाने वाले बजट में विपक्ष मौजूद रहेगा। गतिरोध को खत्म करने के लिए कॉमरेड राकेश सिंघा ने अहम भूमिका अदा की और विधानसभा अध्यक्ष के दखल के बाद गतिरोध समाप्त हो गया। 26 फरवरी को राज्यपाल के अभिभाषण के बाद विपक्ष ने राज्यपाल का रास्ता रोककर हंगामा किया था। उसके बाद विपक्ष के पांच सदस्यों का निलंबन करने के साथ उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई थी। निलंबन तो शुक्रवार को वापस हो गया है, अब एफआईआर के वापस होने की उम्मीद है। Bureau report, city channel, Shimla.